हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप अच्छे होंगे और घर पर पढ़ाई कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आप जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि बहुत दिनों के बाद में मैं आपके सामने और आपकी क्लास लेने और यूट्यूब पर आया हूं। और उसका बस एक ही रीज़न था कि I am facing very busy schedule, so माफ़ करना मुझे क्योंकि बहुत दिनों के बाद मेरी वीडियो नहीं आ पाई। लेकिन आज मैं एक नई उम्मीद के साथ में, नई जोश और युवा सोच के साथ में आपके सामने एक नई क्लास के साथ में फिर हाजिर हूँ। और आज का टॉपिक बोर्ड पर देख ही रहे होंगे, जिसका नाम है साइक्लोट्रॉन। साइक्लोट्रॉन होता है, बताएंगे सारी की सारी चीज़ें कि ये किस काम, क्या काम करता है, ये चीज़ें किसने बनाई, कब बनाई, आखिर इसकी क्या ज़रूरत पड़ी। तो मैं एक छोटे लेवल से लेकर के बड़े लेवल तक साइक्लोट्रॉन को लेकर के चलूँगा। तो मैं आपसे कहना चाहूँ कि पहली बार तो मुझे माफ़ ही कर देंगे क्योंकि बहुत दिनों के बाद मैं आपके समक्ष आया हूँ। तो सुन लो सभी ध्यान से कि दिल के जख्म बड़े, दिल के जख्म थोड़े गहरे हैं। क्या है? दिल के जख्म बड़े थोड़े गहरे हैं, दिल के दिल के जख्म थोड़े गहरे हैं, गहरे जख्मों को भरने आया हूँ। नहीं बात समझ में आई कि दिल के जख्म थोड़े गहरे हैं, दिल के जख्म थोड़े गहरे हैं, गहरे जख्मों को भरने आया हूँ। देखता हूँ कब तक खा हराएगी ये ज़िंदगी, देखता हूँ कब तक हराएगी ये ज़िंदगी। चल आज आजा, फिर मैं तुझसे लड़ने आया हूँ, आज मैं फिर तुझसे लड़ने आया हूँ। तो सुन लो सभी के सभी, मैं आज फिर आपके सामने एक नए सोच के साथ में, नई युवा जोश के साथ में ही आपको समझ आया हूँ। तो दो लाइनें और आपको मैं ऐड कर दूँ कि ये दो लाइनें उन स्टूडेंट्स के लिए जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं कि देखकर गुलाब का फूल, देकर गुलाब का फूल ये कह गया टोकरी वाला, देकर गुलाब का फूल ये कह गया टोकरी वाला, तुम करते रह जाओगे एक तरफा मोहब्बत यारो, उसे ले जाएगा सरकारी नौकरी वाला, उसे ले जाएगा सरकारी नौकरी वाला। तो मैं आपसे क्या कह रहा हूँ कि अगर आपको सरकारी नौकरी लेनी है, अठारह से इक्कीस साल तक के बीच में सरकारी नौकरी की तैयारी करो। बीच में पहले ही मिल जाती है इक्कीस साल से पहले तो बहुत अच्छी बात है, इक्कीस बाईस के एयर फेयर मिल जाती है, बहुत अच्छी बात है। पच्चीस पच्चीस साल के बाद में शादी करो, शादी करने के बाद लाइफ सेट करो, फिर आप जानते ही हैं कुछ कुछ होता है तो कुछ कुछ होने के बाद में बहुत कुछ हो जाता है। तो मैं क्लास को लेकर के स्टार्ट करना चाहूँगा। तो टॉपिक है आपके सामने और साइक्लोट्रॉन, जो Navy, Air Force और NDA जितने भी डिफेंस आर्म फोर्स एग्जाम्स हैं उनके लिए एक बेहतरीन टॉपिक होने वाला है। तो सारी की सारी चीज़ें बताऊंगा धीरे धीरे।
ठीक है। अच्छा, तो साइक्लोट्रॉन, साइक्लोट्रॉन आखिर साइक्लोट्रॉन नाम कैसे पड़ा, क्या पढ़ने वाले हैं इस क्लास में हम कि साइक्लोट्रॉन नाम किस तरीके से पड़ा। हालांकि साइक्लोट्रॉन नाम किस तरीके से पड़ा ये तो क्लास के बाद में पता चलेगा, लेकिन पहले छोटी चीज़ सीख ले रहे हैं कि ये कब आया और किसने बनाया। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में, उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में आया है। क्या आया है कि भाई साइक्लोट्रॉन, ठीक है। अच्छा, एम एस, ये बनाया किसने, एम एस लिंगस्टिन, एम एस लिंगस्टिन, ठीक है भाई। एम एस लिंगस्टिन एक साइंटिस्ट थे फिजिक्स के, उन्होंने इसको बनाया है। अच्छा, किसकी सहायता से बनाया? ये बनाया था लॉरेंज की सहायता से, लॉरेंज, लॉरेंज की सहायता से बनाया, दोनों ने मिलकर के बनाया। क्या बनाया है भाई? साइक्लोट्रॉन। अच्छा, साइक्लोट्रॉन बनाया है, इतनी बात समझ में आ गई। कि कब बनाया? उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में एम एस लिंगस्टिन लॉरेंज ने। अच्छा, हालांकि श्रेय जाता है एम एस लिंगस्टिन को, लेकिन इनकी सहायता से थोड़ा इनकी हेल्प ले ली होगी तो इनका नाम भी साथ में ही जुड़ जाता है। इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे सभी के सभी स्टूडेंट्स। अच्छा ठीक है, कब बनाया? उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। अच्छा, इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, एक पहली बात तो मैं बता दूं कि ये काम क्या करता है। ये काम करता है एक्सीलरेट करने का। क्या करता है? एक्सीलरेट, मतलब इसका काम है एक्सीलरेशन। क्या है? एक्सीलरेशन करता है। अच्छा, किसको करता है बताते चल रहे हैं धीरे धीरे। अच्छा, एक्सीलरेट करता है, किस बात को करता है? एक्सीलरेट करता है भाई, ये पॉजिटिव पार्टिकल्स को करता है। किसको करता है? पॉजिटिव पार्टिकल्स। और आप पता ही आपको पॉजिटिव पार्टिकल्स किन किन को करने, करने वाला है ये। तो ये करेगा आपको, आ, आपका करेगा ये आ, प्रोटॉन होता है ना, प्रोटॉन पॉजिटिव होता है, इसको कर देगा, ठीक है भाई। अच्छा, और आपको पता है कि भाई अल्फा पार्टिकल होता है वो भी पॉजिटिव होता है भाई, अल्फा पार्टिकल को भी कर देगा, लेकिन मेन ये है इसका, ठीक है। इन एम एस लिंगस्टिन और लॉरेंज ने सबसे पहले इसको लिया, फिर तब आ, इसको लिया पॉजिटिव, किसको आ, क्या कहते हैं इसको, आ, प्रोटॉन को लिया था, इसलिए मैं प्रोटॉन को ही यूज़ करूंगा, ठीक है। अल्फा पार्टिकल को कर सकता है। अच्छा, लास्ट में एक क्वेश्चन दूंगा आपको, उसका आ, उसका क्या करना है आपको ढूंढ कर कहीं से भी, इंटरनेट से, अपनी किताबों से, उसका भी आप, हालांकि अगली वीडियो जब भी आएगी तब मैं बताऊंगा उसका आंसर क्या होगा, लेकिन मैं लिख नहीं रहा हूँ, बाद में लिखूंगा क्या था मतलब उसका, ठीक है भाई। अच्छा चलो पहले बता ही दे रहा हूँ आपको, बताना है कि देखो एक चीज़ होती है सेमीकंडक्टर चैप्टर है, सेमीकंडक्टर क्या है? सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर एक फिजिक्स का ही चैप्टर है जिसको आप इंटर में पढ़ने वाले होते हैं। अच्छा भाई, इसमें क्या है कि इसमें सेमीकंडक्टर में दो चीज़ें निकल करके आती हैं। एक आता है कोटर, क्या है कोटर, जिसको आप इंग्लिश में बोल देते हैं भाई, अंग्रेज भैया बोल देते हैं क्या, होल्स, क्या बोल देते हैं, होल्स, होल्स। अच्छा भाई, और दूसरे को बोलते हैं इलेक्ट्रॉन, जिसको आप इलेक्ट्रॉन बोल देते हैं, निगेटिव चार्ज होता है, इस पर पॉजिटिव चार्ज होता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें, पॉजिटिव।
अच्छा, तो पॉजिटिव ये भी है क्वार्टर, क्वार्टर जिसको आप होल्स बोल देते हैं, और पॉजिटिव ये भी है। तो मुझे बताएंगे कि मुझे बताएं कहीं सर्च, कहीं से भी आप, मैंने ये करा कि आपको कहीं से, कहाँ, जहाँ से स्टार्ट करना, कहाँ से, कहने का मतलब है जहाँ से भी आपको सर्च करना है वहाँ पर सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं क्वेश्चन है आपके लिए कि सेमीकंडक्टर के जो क्वार्टर है, क्वार्टर आता है उसमें, तो क्वार्टर भी पॉजिटिव होता है, क्वार्टर पॉजिटिव होता है, तो क्या ये पॉजिटिव जो क्वार्टर होते हुए भी साइक्लोट्रॉन, साइक्लोट्रॉन क्या इसे एक्सीलरेट कर सकता है, त्वरित कर सकता है? एक्सीलरेट का मतलब होता है त्वरित करना, तो त्वरित, त्वरित कर सकता है या नहीं, इस बात का कमेंट बॉक्स में इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे कि कमेंट बॉक्स में जरूर इसका आंसर देंगे, ठीक है। अच्छा, आपको नहीं आता है तो अगली वीडियो में मैं खुद खुद ही डिस्कस करूंगा इस बात का, लल्लू विशेष ध्यान रखें सभी के सभी। अच्छा, मैं इसको मिटा दे रहा हूँ। अच्छा, अगली बात कर रहे हैं तो देखो इसमें क्या होता है, बड़े ध्यान से देखेंगे अब। ये तो चीज, ये तो थी बेसिक चीज़ें कि भाई एक्सीलरेट करने का काम करता है, त्वरित करने का काम करता है साइक्लोट्रॉन। और साइक्लोट्रॉन नाम कैसे पड़ा इस बात का हम बताएंगे बाद में। अच्छा ठीक है, देखो सभी के सभी इसमें क्या होता है कि देखो इसकी पहले ज़रूरत क्या क्यों पड़ी, ज़रूरत ज़रूरत सुन लो पहले कि जो आपका एम एस लिविंगस्टन था और लॉरेंज था, इनको ज़्यादा ऊर्जा के किसी इलेक्ट्रॉन या फिर किसी भी पार्टिकल के लिए ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता पड़ी थी, इसलिए साइक्लोट्रॉन का आविष्कार होता है एम एस लिविंगस्टन और लॉरेंस के द्वारा सन उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। अच्छा ठीक है, बता दिया मैंने, बेसिक जानकारी बता दी। एक्सीलरेट करता है पॉजिटिव पार्टिकल्स को, ये निगेटिव पार्टिकल्स को कभी भी एक्सीलरेट नहीं करेगा, त्वरित नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि भाई निगेटिव पार्टिकल्स के लिए, निगेटिव पार्टिकल्स के लिए जैसे आपका इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है आपका, सर आप कहेंगे बिल्कुल है, इलेक्ट्रॉन को एक्सीलरेट करने के लिए, त्वरित करने के लिए इन्होंने साइंटिस्ट ने हमारा ने इलेक्ट्रॉनिक गन बना दी थी, इलेक्ट्रॉनिक गन, जी यू एन. अब भाई बात एक्स इलेक्ट्रॉन को एक्सीलरेट करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक गन बना दी थी, तो ठीक है। तो भाई प्रोटॉन के लिए कुछ नहीं था, प्रोटॉन और जो पॉजिटिव पार्टिकल्स उनके लिए कुछ नहीं था, तो भाई इन दोनों साइंटिस्ट ने साइक्लोट्रॉन की खोज करी गई। अच्छा, इसमें क्या होता है कि इसमें दो चुंबक होती हैं, एक एन मतलब उत्तरी ध्रुव और होता है एस दक्षिणी ध्रुव, जिसको आप साउथ पोल बोल देते हैं। अच्छा, इसमें दो डाइज होती हैं, डाइज किस तरीके से, ऐसे और ऐसे ऐसे, साफ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? आप कहेंगे सर बिल्कुल साफ दिख रहा है, ठीक है। अच्छा, और एक होता है इस तरीके से, ऐसे और ऐसे और ऐसे। अच्छा, थ्री डी में बताऊं, थ्री डी में, और ये होता है खोखला, थोड़ा सा खोखला, इसको मैं बना नहीं रहा हूँ, खोखला होता है। अच्छा, आपने कभी ढोलक देखी? ढोलक मान चलो आपकी शादी हो रही है, ठीक है, और साथ आपकी नहीं तो किसी की हो रही हो, तो आपने ढोलक महिलाएं बजाते हुए देखी होंगी। तो क्या होता है कि एक कुछ इस तरीके से होती है, एक तो आ, एक तबला इधर होता है, एक तबला सा एक इधर इधर होता है, तो बीच में खोखली होती है कि नहीं होती है? ऐसे ये अंदर से खोखला होता है, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। देखो एक तो पलड़ा सा ये हो गया, एक इधर हो गया, ठीक है, ऐसी तो दिख रही है कि नहीं देखिए थ्री डी में। अच्छा, आप कहेंगे सर बिल्कुल। तो देखो इसमें क्या होता है यहाँ पर कोई पार्टिकल ले लेंगे, कौन सा पार्टिकल, पॉजिटिव पार्टिकल लेंगे। कौन सा पार्टिकल, पॉजिटिव पार्टिकल लेंगे, बीच में रख देंगे उसको भाई, किसको, पॉजिटिव पार्टिकल्स को, पार्टिकल को बीच में रख देंगे। अच्छा, ये क्या करता है कि ये जो दो दो डाइज हैं, क्या बोलते हैं, डाइज, इसको मान लो, मान के चलो मैंने कहा इसको मान लिया मैंने D one, dies number one, और इसको मैंने डी टू मान लिया, डाइज नंबर टू हो गया, ठीक है भाई। अच्छा, यहाँ पर बीच में लगा देते हैं क्या, बीच में लगा देते हैं कुछ इस तरीके का एक इंस्ट्रूमेंट लगा देते हैं छोटा सा ही, जिसको आप एच एफ ओ बोल देते हैं, हाईली फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर। क्या बोल देते हैं बोलो सभी, हाईली फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर। एच मतलब हाईली, एफ मतलब फ्रिक्वेंसी, ओ फॉर ऑसिलेटर, ठीक है। अच्छा, इस ये क्या काम करता है, ये पोलैरिटी को चेंज करता है, it changes the polarity of something, ठीक है। तो क्या करता है, H F O highly highly frequency oscillator, ठीक है, एच एफ ओ मैंने लगा दिया। ये क्या करता है, मैंने फिर बता रहा हूँ, ये पोलैरिटी को चेंज करता है, ध्रुव जो ध्रुव होते हैं ना उनको चेंज कर देता है। अच्छा, इसमें क्या है ये, अच्छा ये क्या होता है कि डाइज वन है, डाइज मान के चलो मैंने कहा ये निगेटिव है, क्या है निगेटिव, और ये है positive. Dies two, die two, dies two क्या है पॉजिटिव, क्या है पॉजिटिव, वो पहली बारी डाई वन मैंने मान ली कि ये निगेटिव है पॉजिटिव है। अच्छा, मैं कहूँ ये तो पॉजिटिव है, जो मैंने पार्टिकल पॉजिटिव लिया था कि नहीं लिया था, आप कहेंगे सर बिल्कुल लिया था, और ये प्रोटॉन है मान के चल रहे हैं सभी। अच्छा, ये क्या है कि ये जो निगेटिव है, ये वाली ये वाली पॉजिटिव है, ये निगेटिव है, तो ये क्या करेगा, पॉजिटिव जब पॉजिटिव पॉजिटिव जब साथ में होते हैं तो रिपल करते हैं, क्या करते हैं, रिपल, रिपल्सन करते हैं कि नहीं करते हैं, रिपल्जन। अच्छा, और जो निगेटिव या फिर समान समान कह सकते हैं, निगेटिव निगेटिव होता तब भी रिपल्जन करते। अच्छा, एक प्लस का होता है एक माइनस का, फिर पहला माइनस दूसरे प्लस का, तो ये क्या करते थे, अट्रैक्शन करते थे, ठीक है। इस बात का विशेष ध्यान रखें आप, जैसा कि आप सभी समझदार हैं इतनी तो ठीक है। अच्छा, ये बताने की आवश्यकता भी नहीं है मुझे, लेकिन बता दिया, ठीक है। ये क्या करता है, ऐसे करते हैं। अच्छा, ये जब पॉजिटिव है और ये वाली भी डाई डाइस पॉजिटिव है और ये निगेटिव है, तो प्लस वाली प्लस को क्या करेगी, रिपल करेगी। मानने चलो ये कोई क्या है, ये क्या है आपका, ये क्या भी क्या है कि आपका, माने चलो ये तो ये क्या है पॉजिटिव पार्टिकल जिसको आप प्रोटॉन कह रहे हैं यहाँ पर, तो ये ये, ये वाली डाइस फर्स्ट है, तो डाइस कौन सी है सेकंड, डाइस सेकंड है, ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, तो ये रिपल करेगी कुछ इस तरीके से, ऐसे ऐसे रिपल करेगी, ऐसे रिपल करेगी, तो यहाँ से इधर उठेगा, ये इधर हटेगा इधर की तरफ, ठीक है। अच्छा, और ये निगेटिव है, ये करेगी अट्रैक्शन, मान इसने तो इतने तो रिपल्सन किया है, इसको रिपल किया मतलब प्रतिकर्षित किया, मतलब डाई डाइस टू ने इसको रिपल कर दिया और इसने क्या किया, अट्रैक्ट कर दिया, तो तो इस इधर इधर की तरफ ये तेजी से भागेगा नहीं भागेगा, मान चलो यहाँ से तेजी से भागेगा कुछ इस तरीके से, इस तरीके से भागेगा। अच्छा यहाँ तक आ गया, ये क्या करेगा फिर एच एफ ओ मतलब हाईली फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर, ये वाला ऑसिलेटर क्या करेगा, इसके यहाँ आते ही, यहाँ आते ही, यहाँ पर बीच से में आते ही, यहाँ से यहाँ मैं यहाँ चलो यहाँ मान लेते हैं, यहाँ आते ही ये क्या करेगा, इसकी ध्रुव ध्रुवों को चेंज कर देगा। जब ये निगेटिव था तो ये पॉजिटिव था, तो जो एच एफ ओ है जो मैंने ऑसिलेटर लगाया है वो क्या कर देगा, इनके ध्रुवों को चेंज कर देगा, तो ये वाला पॉजिटिव हो जाएगा, फिर ये वाला निगेटिव हो जाएगा। ये पॉजिटिव हो जाएगा तो प्लस प्लस को फिर फिर करेगा प्रतिकर्षित, और ये क्या करेगा, निगेटिव है तो आकर्षित करेगा, तो ऐसे करके ऐसे। अच्छा फिर ये एच एफ ओ उसको चेंज कर देगा, किसको, इसकी पोलरिटी को चेंज कर देगा, तो पोलरिटी को चेंज कर देगा तो ये पॉजिटिव है ये निगेटिव है। तो मैंने कहा पोलरिटी को चेंज कर देगा, क्या मतलब है, प्लस वाला माइनस का हो जाएगा, माइनस वाला प्लस का हो जाएगा। तो तो पहले ये प्लस का था फिर माइनस हो गया था, अब ऐसे ये माइनस का फिर प्लस का हो जाएगा, तो ये प्लस का हो ये माइनस का, ऐसी क्रिया चलती रहेंगी चलती रहेंगी चलती रहेंगी चलती रहेंगी, इसको इस तरीके से चक्कर लगाता रहेगा, चक्कर लगाता रहेगा, लगाता रहेगा। किसमें ही, इसमें ही साइक्लोट्रॉन में ये particle, negative particle, positive particle क्या है आपका, आ, कह सकते हैं प्रोटॉन, ये चक्कर लगाता रहेगा लगाता रहेगा। और इसमें एक विंडो होती है, इस जगह पर विंडो विंडो होती है, तो यहाँ से निकलता हुआ तेज़ी से, मतलब कहने का मतलब है पहले मान चलो दो मीटर पर सेकंड की स्पीड थी, मान के चलो यहाँ यहाँ की कितनी थी, दो मीटर पर सेकंड की स्पीड थी। जैसे ही इसकी यहाँ तक त्रिज्या बढ़ी, यहाँ तक मान चलो इस वाली कक्षा सी में आ गया है, हालांकि कक्षा नहीं है लेकिन यहाँ तक आ गया, मतलब इसकी त्रिज्या सी बढ़ गई, त्रिज्या बढ़ गई इसकी, तो क्या हो गया ये और तेज़ी से बढ़ने लगा बढ़ने लगा बढ़ने लगा। मतलब कहने का मतलब है कि मतलब वेलोसिटी में चेंज ही, मतलब वेलोसिटी में कह सकते हैं, मैंने कहा आप गाड़ी चला रहे हैं, मान चलो गाड़ी चला रहे हैं तो आपके हाथ में वो हैंडल होता है ना, उसको बोलते हैं ना एक्सीलेटर। एक्सीलेटर क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो एक्सीलरेट का एक्सीलरेट कर, करने का काम करता है, वो त्वरित करने का काम करता है, स्पीड को बढ़ाता है। ऐसे ही मान चलो यहाँ पर क्या है कि इसकी त्रिज्या बढ़ी, त्रिज्या बढ़ी, तो यहाँ पर इसका क्या कर देगा, ये एक्सीलेट को एक्सीलेट हो जाएगा। यहाँ पर कोई पार्टिकल है, पॉजिटिव पार्टिकल जिसको आप प्रोटॉन कह रहे हैं, वो एक्सीलेट इतना हो जाएगा, इतना हो जाएगा, इतनी खतरनाक तरीके से ये इसकी स्पीड हो जाएगी, स्पीड हो जाएगी। तो यहाँ पर टारगेट पर टारगेट पर हिट करेगा, मान लो टारगेट यहाँ पर इस पर हिट करेगा और यहाँ पर हिट करेगा, तो इसी इसका फिनोमेना ही होता है साइक्लोट्रॉन का फिनोमेना। अच्छा, जब ये इतनी बात समझ में आई, कार्यविधि तो यही होती है कि जब ये ऐसे ऐसे करके पोलरिटी में चेंज आता है आता है तो इसकी स्पीड बढ़ जाती है, एक्सीलेट हो जाता है पार्टिकल, जो आपको पॉजिटिव पार्टिकल है प्रोटॉन है, और टारगेट पर हिट हो जाता है। अच्छा, एच एफ ओ के द्वारा उसकी पोलरिटी चेंज होती है। अच्छा, ये क्या करता है, ये प्रोटॉन को क्या करता है, प्रोटॉन को एक्सीलरेट करता है। क्या करता है, एक्सीलरेट, एक्सीलरेट करता है भाई, ये भी मैंने बता दिया, एक्सीलरेट करता है। अच्छा, किसको? प्रोटॉन को। अच्छा, किसकी किसकी फॉर्म में? देखो ऐसी ऐसी तो घूम रहा कोई चीज़, माने चलो मैंने कहा कि एक कोई छोटी बच्ची है, छोटी बच्ची है, तो मैंने कहा ऐसे पकड़ बेटा, ऐसे पकड़ी और मैंने ऐसे ऐसे घुमाना स्टार्ट कर दी, तो वो ऐसे घूम जाएगी, नहीं घूम जाएगी, इस तरीके से घूम जाएगी। तो ऐसे ही ये पार्टिकल घूम गया, पार्टिकल घूम गया, तो पार्टिकल किस फॉर्म में घूम गया? साइकिल फॉर्म में घूम गया। तो साइकिल फॉर्म में घूम गया तो तभी से इसका नाम साइकिल घूम, साइकिल फॉर्म में घूम गया था, ये साइकिल फॉर्म में घूम गया, तो साइक्लोट्रॉन, साइक्लोप्रोटॉन, तो यहाँ पे साइक्लो और ट्रोन, मतलब इन दोनों के नाम से मिलकर के बना दिया साइंटिस्ट ने, एम एस लिंगिस्ट और लॉरेंज दोनों ने मिलकर के बना दिया भाई इसका नाम आज के बाद साइक्लोट्रॉन होगा। क्यों? क्योंकि ये प्रोटॉन को एक्सीलेट करता है, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। अच्छा ठीक है भाई, तो साइक्लोट्रॉन की बस यही कहानी थी। अच्छा इसमें दो दो तीन रिजल्ट भी आते हैं, इसको मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। हाँ अच्छा, अब देखेंगे इसके रिजल्ट, कुछ रिजल्ट्स होते हैं उनको बारे में पढ़ेंगे। अच्छा मैंने कहा ये साइक्लिक फॉर्म में चल रहा था प्रोटॉन। अच्छा साइक्लिक फॉर्म में जो भी चीज़ चलती है, साइकिल फॉर्म में जब भी कोई चीज़ चलती है, दुनिया की प्रत्येक चीज़ें चलती हैं साइकिल फॉर्म में, तो वहाँ पर दो बल बल काम करते हैं। देखो हमेशा कोई भी चीज़ है नहीं, मैं आपको बता दूं, इस चीज़ को मैं खोलना चाहूँ कि जब भी कोई चीज़ें चलती हैं, हाँ, दुनिया में कोई भी चीज़, ब्रह्मांड में जो जो भी चीज़ें हैं आप देख पा रहे होंगे, उनके बीच में हमेशा दो बल लगते हैं, दो। कोई भी कोई भी चीज़ ले लो, कोई भी, मैं आज यहाँ पर खड़ा हूँ, मैं यहाँ पर आज खड़ा हूँ तो मेरे और पृथ्वी के बीच में एक बल लग रहा है, इसका नाम है गुरुत्वाकर्षण बल। मैंने कहा यहाँ पर ये बोर्ड है, बोर्ड है, बोर्ड के पार्टिकल्स हैं, पार्टिकल्स उनके बीच में बल लग रहे हैं, तब ये पार्ट ये बोर्ड बना, ठीक है, छोटे छोटे पार्टिकल उनके बीच में बल लग रहे हैं, तब भी तब ये बोर्ड बना। अच्छा मैंने कहा मैंने कहा कि आ, मैंने कहा कि जो साइकिल फॉर्म में जब भी आ, जब भी चीज़ें चलती हैं, मान चलो कोई वस्तु है कुछ इस तरीके से, मैंने कहा कि साइकिल फॉर्म में इस तरीके से चल रही है, साइकिल फॉर्म में, साइकिल वो मत समझ लेना जो चलाते हैं आप, साइकिल का मतलब ये है कि वृत्ताकार वृत्ताकार मार्ग में घूमने, जब वृत्ताकार का, का मार्ग में जब चीज़ें घूमती हैं तो साइकिल बोल देते हैं उसको, ठीक है। अच्छा मैंने कहा कि जब भी कुछ चीज़ें घूमती हैं तो वहाँ पर दो बल लगते हैं, इसमें एक तो सेंटर यहाँ, मान लो सेंटर यहाँ है तो सेंटर की तरफ एक बल लगता है, उसको आप अभिकेंद्र बल बोल देते हैं। कौन सा बल? अभिकेंद्र बल बोल देते हैं। और सेंटर के बाहर बल लगता है, मतलब सेंटर की दूसरी तरफ लगता है, उसको अब अपकेंद्र बल बोल देते हैं, जिसको यहाँ यहाँ से निकल के आता है कॉन्सेप्ट वो वाला। जैसे आपने देखा होगा कि जब महिलाएं जब सर्दियों में जब दही को मन दही का मंथन करती हैं तो वहाँ पे मक्खन निकालती हैं, तो आपने देखा होगा कि जैसे कि आप मटके में या फिर किसी बर्तन में जब लगाती हैं तो उसका जो कह सकते हैं मक्खन किनारे से लग जाता है। क्यों लग जाता है? वो यहीं से निकल करके आता है, इसको अपकेंद्र बल बोल देते हैं। इसका बा, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे भाई, ठीक है भाई। यहाँ तक मामला सेट है। तो यहाँ पर एक बल लगता है, कौन सा? अभिकेंद्र बल। और अभिकेंद्र, तो ये हमारा प्लस पॉइंट है, अभिकेंद्र बल और अपकेंद्र बल दोनों का फॉर्मूला होता है एफ बराबर M B square upon R. कौन सा कौन सा M B square upon R, ठीक है। अच्छा मैं क्यों बता रहा हूँ इसे, क्यों इसका यूज़ होगा, इसका यूज़ होगा, ठीक है भाई, इसको मिटा दे रहा हूँ मैं। अच्छा तो देखो यहाँ पर बल लग रहे हैं दो, कौन से दो, दो बल लग रहे हैं, इस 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 जगह पर भी दो बल लगेंगे। मैंने फिर भी कह रहा हूँ जहाँ भी कोई चीज़ संभव है इस पृथ्वी पर, जो खड़ी हैं, चल रही हैं, या फिर स्थिर अवस्था में, गति अवस्था में, कौन सी भी अवस्था में हो, यहाँ पर दो बल लगते हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो मैंने कहा, मैं देखो एक एग्जाम्पल दे दूँ मैं कि जब भी कोई कार चलती है तो मान चलो कोई पिंड रखा है कुछ इस तरीके से और खुरदरे तल पर रखा हुआ है, तो घर्षण बल घर्षण बल मान चलो मैं इधर खींच के ले जा रहा हूँ, खींच के ले जा रहा हूँ, तो घर्षण बल पीछे की ओर लगता है, तो एक बल इधर लगा, एक बल इधर लगा। अच्छा लग रहा है, कहने का मतलब ये कि हर प्रत्येक वस्तु पर दो बल लगने का काम करते हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे सभी के सभी। अच्छा अब देखो यहाँ पर क्या है कि एक बल तो ये लग रहा है साइकिल फॉर्म में चल रहा है ये पार्टिकल, तो यहाँ पर एक बल लगेगा, कौन सा, अभिकेंद्र बल लगेगा। अभिकेंद्र मतलब अभिकेंद्र बल कौन सा होता है, मतलब एफ बराबर M B square upon R. पहला पहला समीकरण मान लिया मैंने ये। अच्छा मैंने कहा कि एक दूसरा बल और लग रहा है इस पर कि पार्टिकल जब चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, चुंबकीय तो तो चुंबकीय क्षेत्र बन गया, तो चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो वहाँ पर एक और बल लगता है एफ बराबर बी क्यू बी, ठीक है भाई, बी क्यू बी, ठीक है, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे, बी क्यू बी। और मैंने इक्वेशन को इसको मान लिया सेकंड। भाई मैंने कहा कि मैंने कहा मैंने कहा कि ये मार्कर ये है, या फिर ऐसा समझ लो मैंने कहा एक जैसे मार्कर रख दिए रख दिए एक ही कंपनी के रख दिए, तो वो दोनों समान माने जाएंगे कि नहीं माने जाएंगे, तो ये भी बल है, ये भी बल है, तो दोनों समान हो गए, दोनों को समान हो गए, तो ये वाली साइड भी समान है, ये तो ये वाली साइड समान है, तो ये वाली भी ऑटोमेटिक समान हो जाएंगी। तो मैंने कहा कि इन दोनों की तुलना कर दी, तो आंसर निकल करके आ जाएगा आपका बी क्यू बी और M B square upon R. इतनी मामला सेट है यहाँ तक, आप कहेंगे सर बिल्कुल। तो वी से हमने क्या कर दिया, एक बी को बी को काट दिया, एक बचेगी यहाँ पर। तो यहाँ से आप मान निकाल लो किसका, आप निकाल लो आर का मान निकाल लो, तो आर का मान निकालेंगे तो M B upon B Q को नीचे ले जाएंगे तो बी क्यू आ जाएगा नीचे आपका, ये आ गया एक रिजल्ट तो ये बन गया भाई कि इसकी त्रिज्या होगी ना, त्रिज्या वो इतने के बराबर होगी। मान मान चलो प्रोटॉन, यहाँ पे प्रोटॉन के लिए निकालेंगे तो मान रख देंगे किस किसका मास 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 होता है एम, तो उसका मान रख देंगे, किस वेग से जा रहा है उसका मान रख देंगे, चुंबकीय क्षेत्र का मान दे दिया जाएगा, और क्यू आपको पता ही है one point six into ten to की पावर माइनस के नाइनटीन कूलम होता है, तो आप त्रिज्या निकाल देंगे, त्रिज्या होती है, ठीक है, त्रिज्या आर, मैंने कह रहा हूँ त्रिज्या, ठीक भाई, त्रिज्या इसको आप रेडियस बोल देते हैं। अच्छा दूसरा रिजल्ट आता है आपका परिक्रमण काल, जिसको आप टी बराबर two pi M upon Q B, ध्यान रखना क्यू भी नीचे की तरफ आता है। अच्छा मैंने कहा रिलेशन होता है ई और बी में। अच्छा ई यहाँ पर क्या है, ई यहाँ पर क्या है, विद्युत क्षेत्र है, लो भाई लिख लिया मैंने विद्युत क्षेत्र, जिसको आप इंग्लिश में बोल देते हैं अंग्रेज भाई लोग इलेक्ट्रिक फील्ड। अच्छा बी क्या है? बी एक चुंबकीय क्षेत्र है जिसको आप इंग्लिश में बोल देते हैं मैग्नेटिक फील्ड। तो मैंने कहा चुंबकीय क्षेत्र। तो चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र में संबंध अगर कोई पूछ ले तो वो वी के बराबर होगा। यहीं से कॉन्सेप्ट निकल कर आता है भाई, कई बार पूछ लिया है कि ई अपॉन बी का अनुपात कितना होता है, तो पहली बात तो बी के बी के बराबर होता है। बी क्या है? वेग। अच्छा कभी कभी यहाँ पर सी के बराबर ही मान होता है। सी यहाँ पर क्या है फिर सर, यहाँ पर सी क्या है? सी एक प्रकाश का वेग है, सी प्रकाश की चाल है, वेग है, ठीक है। अच्छा सबसे पहले, अच्छा मैंने पिछली वीडियो में बताया था जब मैं ऑप्टिक्स पढ़ा रहा था, तो भाई सी का मान three three into ten to the power eight metre per second होता है। अच्छा सबसे पहले किस साइंटिस्ट ने निकाला, तो रोमर नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने निकाला कि अभी सी का मान three point three point three into ten to the power eight होता है, ठीक है, मीटर पर सेकंड। इस बात का विशेष ध्यान रखें। और मैं अच्छा फिर रिजल्ट आता है काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी का मान ये होता है। अच्छा सर ये कैसे होता है ये वाली मैं बात बता दूँ तो देखो आपने एक चीज़ें पढ़ी होगी, देखो काइनेटिक एनर्जी का पहले रिकैप कर दें, one upon two Q square V square upon M और आर स्क्वायर इंटू में। अच्छा ये आता कहाँ से है, ये वाली बात का विशेष ध्यान रखेंगे। अच्छा इससे बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि टी है, टी टी एक परिक्रमण काल है, एक, एक टाइम है, टाइम। अच्छा टाइम को ही मैं कुछ दूसरे शब्दों में बोल दूं कि भाई आ, यहीं से एक चीज़ निकल कर आ जाएगी कि भाई टाइम तो ये हो गया, यहाँ पर आवृत्ति क्या होगी, आवृत्ति बोले तो फ्रिक्वेंसी, आवृत्ति जिसको आप इंग्लिश में बोल देते हैं फ्रिक्वेंसी, कि फ्रिक्वेंसी कितनी हो जाएगी। तो कुछ नहीं होता है, फ्रिक्वेंसी होती है ना, फ्रिक्वेंसी होती है वो टाइम के बिल्कुल विपरीत होती है, विपरीत होती है, टाइम के बिल्कुल विपरीत, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो जैसे टी का मान ये था तो इसको भी उल्टा कर देंगे, तो Q B upon two pi M, यही आपका आंसर हो जाएगा, रिजल्ट बनकर ये तैयार हो गया। अच्छा मैंने कहा ये कहाँ से निकल के आता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें, ये कहाँ से निकल के आया है, देखो कहाँ से निकल के मैं बताऊँ। आपने एक, एक काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला पढ़ा होगा, काइनेटिक एनर्जी शॉर्ट में लिख दिया काइनेटिक एनर्जी। अच्छा काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है one upon two M V square. अच्छा ठीक है सर, एम बी स्क्वायर। तो देखो एम का मान निकाल लो, एम का तो मान मत निकालो, ठीक है, एम का मान नहीं निकाल रहे हैं, तो बी का मान निकाल लो, कहाँ से, यहाँ से बी का मान निकाल लो, तो बी का मान यहाँ से क्या निकल के आ जाएगा, इसका इंटू कर देंगे इधर बी क्यू और आपका आर, और नीचे आ जाएगा क्या एम आएगा नहीं, यहाँ से वी का मान है यहाँ पुट कर देंगे सभी, तो बी देखो यहाँ पर स्केयर लग रहा है ना, तो स्केयर इनका भी कर दो, तो बी स्क्वायर और आपका क्यू स्क्वायर आर स्क्वायर हो जाएगा, नीचे आ जाएगा क्या एम स्क्वायर, ठीक है। आगे यहाँ तक बात समझ में आएगी। देखो वी का मान तो यहाँ यहाँ से निकाल दिया मैंने, आर से ही, आर वाला जो रिजल्ट था यहाँ से निकाल दिया। अच्छा स्क्वायर है तो दोनों का स्क्वायर करना पड़ेगा, ये हमें पता है, तो यहाँ या तो लिख लो या फिर यहीं लिख दो सीधे डायरेक्ट। अच्छा एम से क्या कर देंगे, एक एम काट देंगे, काट देंगे भाई सब, तो एम काट देंगे तो one upon two B Q B square Q square, तो बी स्क्वायर और भाई क्यू स्क्वायर अपॉन क्या आ जाएगा एम, और यहाँ पर आ जाएगा आर स्क्वायर बचेगा उधर। बताओ आ गया कि नहीं आ गया? आप कहेंगे सर बिल्कुल बात समझ में आ गई, आप बताओ क्या कहने वाले हैं। तो देखो यहाँ पर जितने भी रिजल्ट थे, देखो ये रिजल्ट हो गया आर बराबर M B upon B Q, R बराबर M B upon B Q, result आ जाए किसका, त्रिज्या निकालनी आ जाए तो M B upon B Q हो जाएगा। अच्छा इधर देखेंगे परिक्रमण काल होता है two pi M two pi M upon Q B. अच्छा रिलेशन आ जाए किसमें, E and B, E and B, electric field and and magnetic field में आ जाए तो पहले लिखेंगे ऊपर की ओर इलेक्ट्रिक फील्ड, नीचे मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड भी लिख देंगे, और ये किसके बराबर हो जाएगा, चाल के बराबर हो जाएगा, क्योंकि वेग के बराबर हो जाएगा। प्रकाश का वेग होता है, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। अच्छा काइनेटिक एनर्जी तो ये मैंने प्रूव कराई दी है, ये कहाँ से निकल के आता है, और आवृत्ति आपको बताइए कि टाइम के क्या होती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, मतलब विपरीत होती है, तो आपका इसका उल्टा कर देंगे इतनी आ जाएगी, ठीक है। रियलिटी इतनी होगी, स्क्रीनशॉट ले लेंगे सभी के सभी। अच्छा जो लिखना चाहें वो लिख लें। तो साइक्लोट्रॉन मैंने बता दिया, साइक्लोट्रॉन नाम कैसे बना और किस किसने इसकी खोज बनी, सबसे पहले कब की गई और कैसे काम करता है और रिजल्ट कैसे निकल के आता है, मैं सारी की सारी चीज़ें इस वीडियो में मैंने आपको बता दी। तो यह उम्मीद है यहाँ तक बात समझ में आई होगी। साइक्लोट्रॉन के ऊपर वीडियो रही आपकी। और देखो आज है तारीख तारीख आज बीस बीस जून, बीस जून तारीख है आपकी, डेट है आज की 2021 की बात करें। अच्छा 20 जून 2021, तो आपके लिए और हमारे लिए खुशखबरी है कि और हमारे जो 1000 सब्सक्राइबर्स हैं बहुत जल्दी होने वाले हैं, क्योंकि कुछ ही बचे हुए हैं उसमें, तो सेलिब्रेट करेंगे हम सभी मिलकर के। तो वैसे भी आ, देखो मैं बता दूं, मैं जब भी कोई चीज़ आपको एग्जांपल दूं तो इमेजिनेशन के तौर पर होते हैं एग्जांपल। मैंने कहा एक बच्ची है, मैंने जैसे घुमा दी, तो इमेजिनेशन है, हालांकि मैं किसी बच्ची को घुमा दूं तो क्या हो जाए, तो इमेजिनेशन है। तो यहाँ पर क्या क्या आता है कि Physics, मॉडर्न Physics के, लो मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, मॉडर्न Physics के जो बाप कहे जाते हैं, मतलब पिताजी कहे जाते हैं, पिताजी मॉडर्न Physics, मॉडर्न Physics के जो पिताजी कहे जाते हैं, फादर कहे जाते हैं, उसको कहते हैं अल्बर्ट आइंस्टीन, आइंस्टीन को कहते हैं, ठीक है। अल्बर्ट लिख देना, अल्बर्ट आइंस्टीन। तो इन्होंने एक बात कही थी एक बार, मैंने पिछली वीडियो में भी जिक्र किया था एक बार, अल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा था कि imagination is more powerful thing than knowledge, मतलब नॉलेज से इमेजिनेशन ज़्यादा बेहतर होती है। इस बात का विशेष ध्यान रखें, अल्बर्ट आइंस्टीन ने बताया था सबसे पहले, ठीक है। अच्छा तो वैसे भी आज सभी को मैं बता दूं कि आज 20 जून, आज गंगा दशहरा और साथ ही साथ में फादर्स डे है। तो मैं कहूँ कि कभी भी आपके पिताजी, मैं खुद अपने पिताजी को बहुत सम्मान करता हूँ, तो मैं आपसे उम्मीद रखना चाहूँगा कि आप कभी भी अपने पिताजी से गलत ना बोलने का प्रयास, जब भी वो कुछ बोल रहे हैं तो पिता एक ऐसा ही होता है कि भाई जब भी कोई बच्चा गलती करता है तो अपने एक्सपीरियंस को, अपने पिता की बात कर रहा हूँ, अपने एक्सपीरियंस को बच्चे की गलतियों से जोड़ करके उनको उच्च लेवल तक ले जाने का प्रयास हमारा हमारे पिताजी करते हैं। तो जब भी पिताजी कुछ भी कहें तो उनको सुन लेना है, कभी उनसे गलत मत बोलना, क्योंकि भाई माता पिता हैं तो सब कुछ है। अगर किसी भी डॉक्टर की ज़रूरत होती है, मैंने चलो मैं लिख कर भेज दूंगा, वीडियो के अंत में एक आपको स्टिकर मिल जाएगा, तो उसको मैं लिख के पढ़ लेना, ठीक है। मैं ज़्यादा नहीं इस, इस बात पर कुछ चर्चा करूंगा, ठीक है। तो यहाँ तक वीडियो समाप्त हुई, तो जल्दी ही हम एक एक हज़ार सब्सक्राइबर होने पर सेलिब्रेट करेंगे। अच्छा, तब तक के लिए आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो तब तक के लिए जय हिंद, love you all the best, take care, bye bye.